Hello students, welcome to my YouTube channel Navodayan Chemistry Classes. My name is Johan Saxena and in today's video we will study about the applications of ionization enthalpy. So students, हमने पिछली वीडियो में आपको पढ़ाया था कि ionisation Enthalpy क्या होती है। तो ionisation enthalpy is the minimum amount of energy required to eject an electron from an isolated gaseous and neutral atom. तो ionisation Enthalpy energy की वो मिनिमम अमाउंट होती है जिसकी मदद से किसी भी आइसोलेटेड गैसियस और न्यूट्रल एटम में से इलेक्ट्रॉन को इजीली रिमूव किया जा सकता है, ठीक है। और उसके बाद इस पिछले वाले वीडियो में पढ़ा था जाकर के कि जो ionisation Enthalpy की जो वैल्यू होती है वो मॉडर्न Periodic Table में एलिमेंट टू एलिमेंट किस तरह वेरी करती है किसी भी पीरियड में right to left, left to right move करने पर या फिर किसी भी ग्रुप में डाउनवर्ड्स मूव करने पर, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में उसी सीक्वेंस में हम लोग पढ़ने वाले हैं कि ionisation Enthalpy जो होती है उसके क्या एप्लीकेशंस होते हैं या फिर क्या उसकी फिजिकल सिग्निफिकेंस होती है। तो बिना किसी देर के आज की वीडियो को शुरू करते हैं। तो हमारा जो आज की वीडियो का जो पहला एप्लीकेशन आने वाला है तो वो है variation in Metallic nature. सो जैसा कि हमने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि जब भी हम किसी पर्टिकुलर पीरियड में लेफ्ट टू राइट मूव करते हैं तो ionisation Enthalpy की वैल्यू जो होती है वो इंक्रीज करती जाती है, ठीक है। इसका इससे बता सकते हैं कि जो हमारा किसी भी पर्टिकुलर पीरियड में जो एलिमेंट सबसे लेफ्ट साइड में होगा उसके लिए ionisation Enthalpy की वैल्यू सबसे लोएस्ट होगी जा करके, और जो राइट मोस्ट एलिमेंट होगा उसके लिए ionisation Enthalpy की वैल्यू सबसे हाईएस्ट होगी। तो ये तो चीज़ आपको क्लियर होगी पहले से ही, ठीक है। तो इससे हम क्या प्रेडिक्ट कर सकते हैं, देखिए जो यहाँ पे जैसे एलिमेंट की लो ionisation Enthalpy की वैल्यू लो होगी वो हमको बहुत कम एनर्जी प्रोवाइड करने पर ही इलेक्ट्रॉन लूज कर देगा, ठीक है। और जिसकी high, high, highest energy value होगी इसके लिए ionisation Enthalpy की वैल्यू ज्यादा होगी, वो हमको थोड़ा मुश्किल में इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा। और हम जानते भी हैं कि वो elements जो इलेक्ट्रॉन को बहुत रेडिली डोनेट कर देते हैं, इजीली डोनेट कर देते हैं, उन्हें क्या कहा जाता है, मेटल्स बोला जाता है। और जो नहीं डोनेट करते हैं, नहीं लूज करते, उनको नॉन मेटल्स बोला जाता है। अब ऐसा क्यों? क्योंकि मेटल्स की काफी सारी प्रॉपर्टीज जो होती हैं वो नॉन जो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं उन्हीं की वजह से होती है। फॉर एग्जांपल जो मेटल्स के अंदर जो शाइन, जो लस्टर जो होता है वो भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन की वजह से होता है। मेटल्स का जो कंडक्टिव नेचर जो होता है वो भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन की वजह से होता है। और मेटल्स जो मैग्नेटिज्म शो करते हैं वो भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन की प्रेजेंस की वजह से ही होता है, ठीक है। तो हम इससे बता सकते हैं कि जब भी हम किसी पर्टिकुलर पीरियड में लेफ्ट टू राइट मूव करेंगे जाकर के, तो उनका जो Metallic कैरेक्टर है वो क्या होगा, डिक्रीज कर जाएगा। I hope आपको ये चीज समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो ये तो बात होगी पीरियड की है। सिमिलरली हमें बता सकते हैं कि क्योंकि जैसा कि आप जानते हैं कि जब भी हम किसी पर्टिकुलर ग्रुप में डाउनवर्ड्स मूव करते जा करके हैं तो ionisation Enthalpy की वैल्यू भी डिक्रीज करते चली जाती है। तो ionisation Enthalpy की वैल्यू डिक्रीज कर रही है, इसका मतलब क्या है, जो सबसे लोएस्ट एलिमेंट जो होगा वो हमको इलेक्ट्रॉन को इजीली डोनेट कर देगा और जो हाईएस्ट एलिमेंट होगा वो इलेक्ट्रॉन को इजीली डोनेट नहीं करने वाला है। तो हम ये इससे बता सकते हैं कि जब भी हम किसी भी ग्रुप में डाउनवर्ड्स मूव करेंगे तो जो हमारा Metallic कैरेक्टर जो होगा वो भी इंक्रीज कर जाएगा, Metallic कैरेक्टर विल इंक्रीज। ठीक है, तो आपको ये सिंपल सा एक रेशियो याद रखना है कि ionisation Enthalpy की वैल्यू जितनी ज्यादा होगी Metallic कैरेक्टर जो है वो उतना ही ज्यादा कम होगा उसमें। ठीक है, आपको ये चीज ध्यान रहेगी। तो चलिए हम लोग बढ़ जाते हैं कि जो हमारा सेकंड एप्लीकेशन Ionisation Enthalpy का है वो है stability of oxidation states of any element. तो सबसे पहले आप एक यहाँ पे एक चीज समझ लीजिए कि सक्सेसिव आयोनाइजेशन एंथैल्पीज क्या होती है। देखिए मान लीजिए हमारे पास कोई एलिमेंट एक्स है जिसमें मान लीजिए टेन इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है और आपने इसमें एनर्जी प्रोवाइड करके इसमें एक इलेक्ट्रॉन रिमूव कर दिया और अब इसमें कितने, कितने इलेक्ट्रॉन बचेंगे, नाइन इलेक्ट्रॉन्स। और आपने जो एनर्जी पे करी होगी वो कौन सी एनर्जी होगी, सिंपल सी बात है, वो कौन सी एनर्जी होगी, Ionisation Enthalpy होगी इसकी। ठीक है, तो आपने जितनी एनर्जी पे की है वो इसकी फर्स्ट Ionisation Enthalpy कहलाएगी क्योंकि आपने इसमें अभी एक इलेक्ट्रॉन को रिमूव किया है। सिमिलरली अगर मान लीजिए आप इसमें से एक एक और इलेक्ट्रॉन रिमूव कर देते हैं, आपने इसमें कितने बचे हैं, एट इलेक्ट्रॉन्स बचे हैं, तो अब आपने जो एनर्जी पे करी होगी वो कहलाएगी इसमें सेकेंड Ionisation Enthalpy कहलाएगी। सिमिलरली अगर आप एक और रिमूव कर देंगे तो वो थर्ड कहलाएगी। ठीक है, तो यानी कि जो हमारा पेयर बनता जा रहा है, जैसे मान लीजिए हमारी फर्स्ट और सेकेंड जो ये कंसेक्यूटिव आयोनाइजेशन एंथैल्पीज कहलाती हैं या फिर इनको सिंपली सक्सेसिव आयोनाइजेशन एंथैल्पीज बोल दिया जाता है। ठीक है, यानी जो लगातार रहती है, जैसे मान लीजिए फर्स्ट और सेकंड, सेकंड और थर्ड, थर्ड और फोर्थ, तो इस टाइप की आयोनाइजेशन एंथैल्पीज जो होती हैं इनको बोला जाता है सक्सेसिव आयोनाइजेशन एंथैल्पीज। अब देखिए हमने आपको ये टर्म क्यों एक्सप्लेन किया था तो इसको समझ लेते हैं। देखिए अगर मान लीजिए कोई पर्टिकुलर एलिमेंट जो है और उसकी जो किन्हीं भी दो सक्सेसिव आयोनाइजेशन एंथैल्पीज की एनर्जी का जो डिफरेंस जो है अगर वो हायर है eleven electron sixteen electron volt से, ठीक है, तो अगर मतलब समझने की कोशिश कीजिएगा किसी भी पर्टिकुलर एलिमेंट के लिए उसमें किसी भी दो सक्सेसिव आयोनाइजेशन एंथैल्पीज की जो एनर्जी का डिफरेंस जो है वो सिक्सटीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट से ज्यादा है, तो उन दोनों में से जो हायर Oxidation स्टेट जो है वो एग्जिस्ट नहीं करेगी। ठीक है, तो इसको एक एग्जांपल समझ लेते हैं। मान लीजिए हमारा जो सोडियम मेटल जो होता है, सोडियम मेटल को Na प्लस में कन्वर्ट करने के लिए जो एनर्जी खर्च होती है, हम उसको लेट कर ले रहे हैं, वो एक्स इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, और Na प्लस से Na2 प्लस में कन्वर्ट करने के लिए एनर्जी खर्च होती है वो मान लीजिए वाई इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। ठीक है, तो अगर मान लीजिए हमने y माइनस एक्स यानी जो हमने दोनों का एनर्जी डिफरेंस निकाला वो कैलकुलेट करने पर आता जाकर के है 42.1 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, जो कि ज्यादा है 16 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो हमारा रूल क्या कहता है कि अगर 16 इलेक्ट्रॉन वोल्ट से एनर्जी कैप ज्यादा है तो जो हायर वाली जो Oxidation स्टेट वो एग्जिस्ट नहीं करेगी। इसका मतलब Na two plus exist नहीं करेगा और सिर्फ Na plus ही स्टेबल रहेगा। इसीलिए हमेशा सोडियम Na plus की फॉर्म में होता है, Na two plus की फॉर्म में वो स्टेबल नहीं होता है, इसीलिए एग्जिस्ट नहीं करता है। तो इससे आपको समझ में आ गई है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और इसका एक और फॉर्म समझ लेते हैं। देखिए अगर किसी भी एलिमेंट की दो सक्सेसिव Ionisation एंथैल्पीज की जो एनर्जी डिफरेंस जो है अगर वो कम है, लोअर देन 11 इलेक्ट्रॉन वोल्ट, अगर वो 11 इलेक्ट्रॉन वोल्ट से कम है तो जो उसमें लोअर Oxidation स्टेट है वो एग्जिस्ट नहीं करेगी उसमें, ठीक है। जैसे हमने पिछले बार बताया था, पीछे बताया अभी आपको कि अगर वो 16 इलेक्ट्रॉन वोल्ट से ज्यादा है तो उसमें हायर वाले एग्जिस्ट नहीं करेगी, और यहाँ पर अगर वो 11 इलेक्ट्रॉन वोल्ट से कम है तो लोअर वाले एग्जिस्ट नहीं करेगी, ठीक है। तो देखिए इसका एग्जाम्पल क्या होगा यहाँ पर, मान लीजिए हमारा जो मैग्नीशियम एलिमेंट जो होता है, अगर मैग्नीशियम को हम लोग Mg plus में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पर x इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी हमें, हमें पे करनी पड़ रही है, और अगर Mg plus से Mg2 plus में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो Y electron volt energy pay करनी पड़ रही है। और जो Y और X का जो एनर्जी डिफरेंस जो आता है वो ऑब्जर्व किया गया है वो 7.4 इलेक्ट्रॉन वोल्ट होता है, जो कि कम है 11 इलेक्ट्रॉन वोल्ट से। और रूल क्या कहता है कि अगर 11 इलेक्ट्रॉन वोल्ट से एनर्जी डिफरेंस कम आता है तो लोअर वाला जो Oxidation स्टेट है वो एग्जिस्ट नहीं करेगा। इसका मतलब Mg plus exist नहीं करता है और सिर्फ Mg2 plus stable होगा जाकर के, ठीक है। तो ये आपको आई होप आज चीज समझ में आ गई होगी कि अगर मान लीजिए किसी भी एलिमेंट के लिए सक्सेसिव Ionisation एंथैल्पीज का जो एनर्जी डिफरेंस है अगर वो 16 इलेक्ट्रॉन वोल्ट से ज्यादा है तो हायर वाला एग्जिस्ट नहीं करेगा, और अगर 11 इलेक्ट्रॉन वोल्ट से कम है तो लोअर वाला एग्जिस्ट नहीं करेगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ जाते हैं और हमारा जो थर्ड एप्लीकेशन आने वाला है Ionisation Enthalpy का वो है acidic and basic character of hydroxides of elements. तो चलिए हम लोग सपोज कर लेते हैं कि हमारा कोई भी मेटल X है और उसका जो हाइड्रोक्साइड है वो है XOH टाइप का, ठीक है। तो अगर मान लीजिए हम इसको थोड़ा और अगर एक्सपेंड करके बनाते हैं तो वो उसकी बॉन्डिंग कुछ इस तरह से है मान लीजिए। तो सपोज दैट अगर वो उस इन, ये हमारे पास दो बॉन्ड अवेलेबल है इस मॉलिक्यूल में, एक X और O के बीच में है और एक O और H के बीच में है। तो अगर मान लीजिए इनमें से ये वाला बॉन्ड ब्रेक होता है तो हमको कौन सा आयन मिलेगा, H प्लस आयन मिलेगा। और आप जानते हैं कि H प्लस आयन कौन देते हैं, एसिड्स देते हैं, ठीक है। तो यानी कि अगर मान लीजिए उसमें किसी भी हाइड्रोक्साइड में O और H वाला बॉन्ड ब्रेक होता है तो हमको वो जो हाइड्रोक्साइड होगा वो एसिडिक इन नेचर होगा, और वहीं अगर OH वाला बॉन्ड नहीं ब्रेक होता है और ब्रेक हो जाता है X वाला बॉन्ड तो हमें क्या मिलेगा, OH मिलेगा, OH आयन मिलेगा। तो OH आयन कौन हमको देता है, बेसिस देते हैं, ठीक है। तो आपको तो ये हमारा जो हाइड्रोक्साइड कैसे नेचर होगा, इसका बेसिक नेचर हो जाएगा, ठीक है। तो आपको इस ध्यान रखनी है कि अगर हाइड्रोक्साइड्स में O और H वाला बॉन्ड ब्रेक होता है तो वो एसिडिक नेचर का होगा, और अगर मेटल और ऑक्सीजन का बॉन्ड ब्रेक होगा तो वो बे-, बेसिक इन नेचर होगा, ठीक है। तो देखिए इसको हम थो-, थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। देखिए मान लीजिए हमारे पास एक मेटल हाइड्रोक्साइड है, इसे कहा जाता है, बहुत पॉपुलर है, क्या है ये, सोडियम हाइड्रोक्साइड है। देखिए इसको थोड़ा एलिब्रेट करते हैं तो बनेगा जाकर के O और H। तो आप जैसा कि जानते हैं कि जो ए, ए, सोडियम क्या है, सोडियम एक मेटल होता है और मेटल्स क्या करते हैं, मेटल इलेक्ट्रॉन को बहुत इजीली लूज कर देते हैं। तो यानी कि मेटल, ये सोडियम जो है, सोडियम अपने इलेक्ट्रॉन को, जो इसके पास एक इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, वो बहुत इजीली ऑक्सीजन को ब्रेक कर डोनेट कर देगा और ये सोडियम और ऑक्सीजन का जो बॉन्ड है ये वाला ब्रेक हो जाएगा और हमको मिलेगा जाकर के Na प्लस और OH नेगेटिव। और आप जानते हैं कि OH नेगेटिव कौन देता है, बेसिस देते हैं, और इसी वजह से सोडियम हाइड्रोक्साइड जो होता है वो बेसिक इन नेचर होता है। सिमिलरली आप KOH यानी पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के बारे में भी चेक कर सकते हैं, वो भी इसी तरह से उसको एक्सप्लेन किया जाएगा। ठीक है, तो अभी तक आपको सिंपली ये बता दिया जाता है कि जो मेटल हाइड्रोक्साइड्स जो होते हैं वो बेसिक होते हैं और जो नॉन मेटल hydroxides होते हैं वो Acidic होते हैं। तो इसके पीछे रीजन यही होता है कि मेटल्स जो होते हैं उनकी ionisation Enthalpy कम होती है और इसी वजह से वो अपने इलेक्ट्रॉन को काफी इजीली ऑक्सीजन को डोनेट कर देते हैं और वो OH माइनस आयन देते हैं और इसी वजह से वो बेसिक इन नेचर होते हैं। ठीक है, तो चलिए और आगे बढ़ते हैं। और आप एक और चीज समझ लीजिए, ये एक एसिड होता है हाइपोक्लोरस एसिड यानी कि HOCl। तो देखिए क्लोरीन क्या है, क्लोरीन एक नॉन मेटल है, तो इसको थोड़ा और एक्सप्लेन करेंगे तो क्या बनेगा, HO और Cl। तो क्लोरीन क्या है, नॉन मेटल है, इसका मतलब ये इलेक्ट्रॉन इजीली डोनेट नहीं करेगा। तो इसका मतलब क्या है, ये हाइड्रोजन जो है, हाइड्रोजन अपना इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन को डोनेट कर देगा। तो हाइड्रोजन जब अपना इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन को डोनेट कर देगा जाकर के, तो यानी ये वाला बॉन्ड ब्रेक होगा और ये ब्रेक होगा जाकर के, तो जो आयन बनेगा वो होता है OCl नेगेटिव और H पॉजिटिव। और H पॉजिटिव को कौन देते हैं, एसिड्स देते हैं। इसका मतलब ये क्या होगा, HOCl कंपाउंड क्या होगा, एक एसिड होगा जाकर के। और सिमिलरली आप इसी तरह से आप H2SO4 का भी दिखा सकते हैं, क्योंकि सल्फर क्या है, सल्फर नॉन मेटल है, इसका मतलब इलेक्ट्रॉन को थोड़ा लूजली देगा और इसी वजह से ये सिर्फ H प्लस आयन देगा जाकर के, और इसी वजह से H2SO4 भी एक एसिड होता है। ठीक है, तो आपको समझ में आ गया होगा कि कोई भी जो हमारा हाइड्रोक्साइड है वो Acidic और उसका बेसिक नेचर है वो किस तरह से ionisation Enthalpy के बेस पे एक्सप्लेन किया जा सकता है। ठीक है, तो फिलहाल आज की वीडियो में बस इतना ही। तो हमने आपको आज बताया कि एप्लीकेशंस ऑफ Ionisation Enthalpy क्या होते हैं। सबसे पहले हमने जो पढ़ा जा करके वो ये था कि किस तरह से Metallic nature जो होता है वो कैसे मॉडर्न Periodic Table में वेरी करता है। फिर हम लोगों ने पढ़ा जा पढ़ा था कि जो किसी भी पर्टिकुलर एलिमेंट की Oxidation स्टेट जो होती है उनमें से कौन सी स्टेबल होगी कौन सी स्टेबल होगी, उसको हमने पढ़ा। और फिर लास्ट में हम लोगों ने अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा था कि हाइड्रोक्साइड किसी भी एलिमेंट का है वो Acidic होगा या बेसिक, उसको किस तरह से ionisation Enthalpy की हेल्प से एक्सप्लेन किया जा सकता है। तो students आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। और नेक्स्ट वीडियो में हम लोग बात करेंगे इलेक्ट्रॉन एफिनिटी या फिर इलेक्ट्रॉन गेन Enthalpy के बारे में। तब तक के लिए स्टे होम स्टे सेफ और इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। And thanks for watching my video.